Hello चात्रो, UPCA Express Computer Word में आप सभी लोगों का स्वागत है आज के वीडियो में आपको पेज लेटाउट टैप के बारे में बताया जाएगा पिछले वीडियो में आपको इंसर्い टैप के बारे में जानने को मिला था आगे हम पेज लेटाउट के बारे में बताते हैं तो page layout में आपके ये सारे option आपका जो दिख रहे हैं इनके बारे में हम discuss कर रहे हैं तो सबसे पहले आपका page layout में theme option है theme का मतलब है आप और एक चीद ध्यान लखना जब हम theme change करेंगे तो ये पूरे seat की theme change हो रही देखेगा चात्रो यहाँ पर आपका effect भी दिख रहा है और इस seat पर भी effect आ रहा है जो भी theme हम लगाएंगे वो theme आपकी लग जाएगी तो यहाँ से हम कोई भी theme नहीं लगाते हैं सबसे पहले office theme को लगा देते हैं तो theme के बाद आता है चात्रो color यद हमें color लगाना है तो देखेगा color आपका बदल लहा है यहाँ पर सारा नहीं बदल लहा है लेकिन इस box में देखेगा हर जगा बदलता हुआ नजर आ रहा है तो इस प्रकार से हम कोई भी color कोई भी लगा सकते हैं इस पर और यहाँ पर हम click करके जैसे click करेंगे वही color आपका लग जाएगा आप चात्रो फांट की तरफ बढ़ते हैं तो फांट में हम click करेंगे तो यहाँ से जो फांट हमें लगाना है वो फांट हम लगा सकते हैं कैसे लगा तो हो में जायेगा देखेगा एरियल फांट आपका हर जगा पूरी सीट में एरियल फांट लग चुका है इसी प्रकार page ले आउट में जाके यदि आप फांट में दूसरा कोई फांट लगाते हैं तो यहांपर देखेगा तो हर जगा आपका कालिबरी फांट हर और लग चुका है तो चाथ रोफ प्सकी में आप कलर हो या स्थीम और फ़ूद्न हो या इफ्ट हूं हर पूरी शीटर के आपका लग जाए data हम aerial font पुनह लगा लेते हैं अब हम बढ़ते हैं effect में effect में चात्रो देखेगा यहां पर seat में effect नहीं दिख रहा लेकिन यह box जो हमने बना रखा है इस पे effect देखो दिख रहा है यहां से हमने देखा तो देखेगा यह effect आपका बन रहा है जैसा भी effect आपको लगाना है वैसा आप लगा सकते हैं यह आपका effect आया तो यह आपका effect भी clear हुआ चात्रो हमने आपको theme color font और effect बता दिया है इसके बाद चात्रो margin option जो है और बहुत है important है excel में इसका सबसे ज्यादा यूज हुआ है कि page को कैसे set करेंगे page की margin कैसे set करेंगे page का size कैसे set करेंगे यह सारी जानकारी आपको इसी margin में मिल जाएंगी तो हम margin में आते हैं सबसे पहले हम देखते हैं कि last custom normal wide narrow यह वो page है जो हम margin custom में यहां ना जाके हम यहीं से direct set कर सकते हैं हम चाहते हैं normal page set हो जाए तो देखेगा top में top bottom में 0.75.75 और left में 0.7.7 और header में 0.3.3 automatic ले लेगा जैसे click करेंगे तो यह आपकी margin जो है सीधे अगर जो हम check करेंगे तो देखना चाहिए देखना चाहते हो तो left top header footer देखो automatic आपका set हो चुका है तो यह वो page हैं जो आपके पहले से set हैं जैसे wide हम wide page set करेंगे तो wide पर जैसे click करेंगे तो top bottom left right में आपका पूरा चुटेगा 1.1 inch और आपका .5.5 जो है size वो चुटेगा header footer में जैसे हमने click किया अब इसको check करना है तो check करेंगे जब custom में जाके तो आपका देखेगा top bottom left right में आपका 11 चुटा है और header footer में .55 तो यह वो page हैं जो पहले से ही set है पहले से इसका page set है यह size वो गएरा set है तो वो है नेरो में आपका देखेगा इस size का page आ जाएगा तो यह तो पहले से set page हैं जो हमें रखना है इसमें रख सकते हैं और last custom पर click करेंगे तो यह भी आपका page set हो जाएगा देखना चाहते हो तो custom margin में जाके देख सकते हो अब छातर हम आगे देखेगा जब click करेंगे हम यहां पे तो बहुत सारे option इसमें आपको जानने को मिलेंगे तो हमें कैसे custom में आना है margin में जाके और custom margin पर click करना है तो आपके सामने page setup का option पूरा खुल के आ जाएगा आप page setup समझने के लिए आपको सबसे पहले page पर click करना है तो page में जब हम click क आपको मिलेगा orientation जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं portrait मिस होता है आपका सीधा page और landscape का मतरब होता है बेढ़ा page यदि मैटर ज्यादा है तो चवड़ाई कम हो जाएगी और चवड़ाई ज्यादा हो जाएगी और लंबाई कम हो जाएगी इसको आप landscape कहेंगे और portrait मिस य लंबाई ज्यादा हो जाएगी यह आपका portrait होता है तो portrait page का example हम दिखा रहे हैं आपको print preview करके यह आपका देखेगा portrait page है जो लंबा page हुआ और चवड़ा कम हुआ और आपको यदि देखना है landscape page तो landscape पे हम यहाँ page में आके landscape पे click करते हैं और ok करते हैं तो आपका print preview जो हम क करके कर लेंगे तो यह आपका देखेगा land escape page हो गया है तो आपको land escape और portrait के बारे में जानकारी मिल चुकी है आगे बढ़ते हैं फिर margin में हम custom margin में जाके यहाँ पे page पर click करके portrait page लगा लेते हैं अब हम आते हैं scaling में scaling में क्या होता है चात्रो अब ही देखो तो यहाँ प control F2 से control F2 से print preview करके देखते हैं यह यहाँ से भी file में आके हम print preview जो है वो देख सकते हैं print में जाएंगे तो आपका print preview आ चुका है तो चात्रो यह आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर total तक data आ रहा है देखेगा name से लगा के total तक data यहाँ पर आ रहा है और आगे का data जो ह अगे नहीं आ रहा है तो आपको आगे का data जो है वो भी अगर जो एड करना है तो इसमें percentage जो है आपको scaling का कम करना पड़ेगा तो आपका इतना data यह जो है वो भी include में करना है इसी page में तो margin में जाके custom में जाएंगे और इसका page में जाके यहाँ पर जो 100% है इसको हम कुछ कम कर लेते हैं यहाँ से माल लो हमने 80% कर लिया और 80% करके यहाँ पर one by one ही रखेंगे 80% करके जैसे ही okay करेंगे यह प्रिंट प्रियू हम करके देखेंगे तो यहाँ पर देखेगा grade भी आ चुका है percentage भी आ चुका है data जो है मतब मैटर छोटा मतब फांट दिखेगा लिख कभी मैटर ज्यादा हो जाता है और पेज में नहीं आता है तो उसमें हम स्कॉलिंग जो है उसके कम कर लेते हैं तो पूरे पेज में मैटर को हम अरजेश्ट कर सकते हैं अरजेश्ट का मतलब होता है कि मैटर अगर जो इधर अधर घट बल रहा है तो उसको अरजेश्ट करक तो इसमें हम फिर डेटा हमारा जो है यहां पर इतना डेटा यह नहीं आ रहा है Ctrl F2 किया तो हमारा डेटा फिर वही हट गया और फिर से हम अर्जश्ट करके आपको दिखा रहे हैं तो यहां custom में जाएंगे और यहां page में जाके जब अरजेस्ट करेंगे हम यहां पर कितने भी percent पे ओके तो हमारा page अभी देखेगा अरजेस्ट पूरा नहीं हो पाई है grade जो है वो कट रहा है 85% पे percentage तक आ गया है लिकिन grade कट रहा है तो फिर से हम वहां पर 80% ही कर देंगे सिधे और पूरा page जो है अरजेस्ट हो जाएगा यह आपका पूरा page अरजेस्ट हो चुका है तो छातरो यह practical आप जो करोगे और इसका ध्यान रखोगे तभी यह चीज़ समझवाएंगी फिर हम custom margin में जाते हैं और page में फिर आके आगे बढ़ते हैं यह आपका scaling के लिए हुआ अब आते हम paper size हमें कौन सा paper size लेना है तो यहाँ पर बहुत सारे paper size हैं A5 है, later है, A4 है, A3 है तो बहुत सारे paper हैं लोग जो बहुत ज्यादा प्रियोग किया जाने वाला paper है वो A4 है तो A4 size का हम paper ले लेते हैं और यहाँ पर हम okay करते हैं तो हमारा paper जो है A4 size का आ चुका है देखना चाहते हैं तो हम margin से फिर हम चेक कर लेंगे paper हमारा कौन सा है A4 size का हमने set किया है तो छात्रों page में आपको portrait, landscape, scaling और paper size के बारे में पता हो चुका है अब हम आते हैं margin में, margin का मतलब होता है चारों तरफ जो किनारा छोड़ा जाता है जैसे meter हमें लिखना है तो यह line आपको दिख रही होंगी तो यह line है यह आपकी, जैसे meter जो लिखा जाता है तो यह line आपको खिची भी दिख रही है यह आपका page के line है और इधर जो छोटा है चारो तरफ हलका यह आपका margin है तो margin मिस होता है आपका चारो तरफ जो किनारा छोटा होता है उसी को margin कहते हैं तो हम अपने हिसाब से tap में माना कि हमने point 25 कर लिया यहां पर हमने point 5 कर लिया यहां पर भी point 45 यहां पर भी point 45 देखो margin हमने अपने हिसाब से set कर लिया header footer भी set कर सकते हूँ अब हम आगे बढ़ते हैं margin में top bottom left right में margin और header footer मतलब उपर और नीचे जो सबसे heading पढ़ेंगी उसकी margin छोट चुकी है अब हम horizontal और vertical देखते हैं तो horizontal पर क्लिक करेंगे तो पूरा meter tap में seat के बीच ओ बीच में आएगा horizontal से vertical से जो होता है वो पूरा meter पूरी seat में बिल्कुल मध्ध में आएगा अब इसको हम check करके देखते हैं तो print free जब हम करेंगे तो यहाँ पर पूरा meter देखे seat के मध्ध में आ चुका है और इसी को फिर से हम page layout में जाके यहाँ पर हम margin में जाके vertical हटा देते हैं तो पूरा meter हमारा उपर पहुँच चुका है तो यह आपका page setup margin में जाके margin के बारे में हमने आपको बताया और दोनों चीज़ों को clear कराया फिर हम आगे बढ़ते है header and footer जो और भी important चीज़ है header and footer header and footer हम आपको बता रहे हैं दूसरी seat पिछातरो इसमें meter आपका कम है तो आपको meter बढ़ाना पड़ेगा तो इसके लिए हमने एक source data एक अलग seat बना रखी है अब हमने कई देखो इसमें page हमने बना लिया है आप भी कई हो page का meter ऐसे duplicate बना सकते हो समझने के लिए तो जिसमें 7-8 page लगभग आ जाए फिर हम क्या करते हैं page layout में जाते हैं margin में जाते हैं और custom margin में जाएंगे यहाँ पर हमको header and footer पर क्या होता है कि सबसे उपर और सबसे नीचे जो भी लिखना है वो हम यहाँ पर लिख सकते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले number पर हमको लिखना है page number तो देखेगा यहाँ पर page number भी आ चुका है अब हम custom header पर क्लिक करते हैं तो center में page आपका page number आएगी और इधर हम लिखना चाहते हैं कि UPCIS और इधर लिखना चाहते हैं institute तो आपका दोनों तरह माइटर हमने header में लिख दिया ओके करेंगे और यहाँ पर custom में अगर जो को लिखना चाहते हैं तो custom में भी हम लिख सकते हैं custom footer और यहाँ पर मालों हमने center में लिख दिया created by UPCI और ok कर दिया तो यहाँ पर ok यहाँ पर भी हमने कर लिया अब देखना चाहते हैं कि page number और यह सब आया की नहीं तो यहाँ पर हम control F2 को click करेंगे तो देखना चाहते हैं आप तो देखिए यहाँ पर आपका page number 1 page number 1 UPCI SES इधर और institute इधर लिखके आया और सबसे नीचे जो footer में लिखा था हमने वो created by UPCI लिखके आया तो header footer के बारे में चाहते हो आपको बहुत ही आसानी से पता चल गया है अब हम इसके आगे का page देखते हैं page number 2 आएगा फिर उसके आगे देखेंगे तो page number 3, page number 4, page number 5 यह आपके page जो हैं आगे बढ़ रहे हैं बराबर तो यह आपका header and footer के बारे में clear हो चुका है कि header footer क्या होता है सबसे उपर हमने page number 1 डाल दिया और UPCI SES डाल दिया तो यह प्रतेज page पर अपने आप देखो छप चुका है यह नहीं हटेगा बाकी matter यह जो page का है वो change हो रहा देखेगा उपर जो नीचे वही लिखा है header footer में और आपका जो matter है वो change हो रहा है तो इस प्रकार से header add footer आप लिख सकते हैं अब header footer में आपको यहाँ पर हम header footer में जाते हैं यहाँ पर आपको custom header और custom footer के बारे में पता चल गया कि footer में नीचे लिखना हो और header में सबसे उपर जो लिखना हो वो चीज आ जाएगी फिर हम देखते हैं कि जो हमने matter लिखा है तो different odd and even हम चाहते हैं कि केवल हमारे even page आए और ना आये तो different पे tick लगा देते हैं और जैसे ok करेंगे हम तो हम control F2 से फिर press करेंगे तो यहाँ पर page number 1 आया अब हम अगर जो देखेंगे तो page number 2 नहीं लिख गया आया पूरा page number blank हो गया है अब हम आगे बढ़ेंगे तो फिर page number 3 हमको फिर मिलेगा और page number 4 नहीं मिलेगा फिर हमें 5 मिलेगा तो इस प्रकार से एक page छोड़के एक दिखेगा एक पर नहीं छपेगा एक मतब जो है आपका जो बिसम page है मतब ओर नमबर है वो दिखेंगे और even number नहीं दिखेंगे फिर हम आगे बढ़ते हैं इसी को समझने के लिए और यहाँ पे हमें header footer पे किलिक किया different old page हुआ अब हम चाहते हैं कि first page जो है उस पे page number जो है ना लिखके आए बाकी सब पे आए तो यह टिक हमने different वाला हटा दिया और ok किया अब हम control F2 से देखेंगे तो सबसे पहले page पर देखेंगा कोई matter नहीं लिखके आया और जैसे हम दूसरा page यहाँ लगाएंगे तो matter हमारा लिखके दो number आ चुका है तीन चार पाच यह पूरा page आता रहेगा पहला page छोड़ देगा तो यह आपका header footer में आपके सारे option clear हो चुके हैं यहाँ पर हम टिके दोनों हटा यह दे रहे हैं फिर हम आगे बढ़ते हैं चात्रो margin आपका clear हो चुका है page clear हो चुका है और header clear हो चुका है अब हम बढ़ते हैं seat की तरब seat में आके हम क्या देखते हैं कि सबसे पहला option जो है print area print area का मतलब होता है चात्रो की जितना हमको print करना है जितना हमें print करना है उतना हम यहाँ data select कर लेंगे और print view में देखेंगे तो उतना ही data आपका यहाँ पे आएगा तो print area का मतलब होता है जो print area set करेंगे वही data हमारा print होके आएगा बाकी seat का data print होके नहीं आएगा तो print area के बाद हम आगे customer origin में जाके देखते हैं तो इसमें आता है row repeat अब एक चीज शात्रों देखो यहाँ पर हमारा data जो लिखा है तो row repeat जो लिखा product name, customer, quantity, qtr, qtr यापका जो matter लिखा है तो यह line जो है यह सबसे उपर एक ही बार लिखी है बाकी नीचे कहीं नहीं लिखी है और ctrl f2 जब हम press करेंगे आप चात्रों यह देखेगा यहाँ पर print area जो हमने set कर दिया था उसको हटाना भी पड़ेगा तो print area हटाना है तो यहाँ से print में जाएंगे और clear print area कर देंगे आपकी print area हट जाएगी और आप ctrl f2 प्रेस करेंगे तो पूरा matter आपका फिर से आ आप प्रेस करते जाएंगे और यहाँ पर हमारा matter पूरा आ रहा है आप छातरों में करना क्या कि control f2 जो प्रेस करते हैं तो आपका qtr 3 तक दिख रहा है और अगला पेज जो है हमारा दूसरे पेज पर आजाता है यह हमने ध्यान भी नहीं दिया और देख रो की qtr 4 यहाँ पर चाह सो कता कर वे हो में पिए इसको हम परें जरी देखिया एंद हम हमने में अरजश्ट करेंघ दो पूरे परसेंट संधी। प्रिंट टाइटिल रो तो हम चाहते हैं कि यह टाइटिल वाली जो लाइन है यह पूरे पेज पर हर एक पेज पर छपके आए तो यहां पर हमने किलिक किया और ओके कर दिया अब कंट्रोल एफटू प्रेस करेंगे तो देखेगा प्रोड़क्ट कस्टरमर नेम और क्वांट इसमें पूरे में है और जब आगे बढ़ाएंगे तो उस पेज पर भी पहले लाइन दिखेगी फिर आगे बढ़ाएंगे तो हर एक पेज पर जो हेड की लाइन हमने आपको सेट कर दिया है टाइटिल में वह आपकी टाइटिल पूरे पेज पर दिखेगी यह आपकी इसको delete कर देते हैं और okay करते हैं और इसके बाद हम print preview देखते हैं तो print preview देखेंगे जब तो हम पहले page पर तो दिख रही है लाइने उपर वाली और बाकी page उपर नहीं है तो बाकी page उपर लाने के लिए आपको क्या करना है margin में जाना है और custom margin में जाना है और यहां पर seat में जाके row to repeat top तो top वली row जो है उसके click करेंगे और okay करेंगे तो यह आपकी row प्रतेएक पेज पर repeat हो रही है यह आप देखेगा प्रतेएक पेज पर repeat हो रही है आगे बढ़ते हैं चात्रों margin में आके custom margin में जाएंगे और seat में जाएंगे हम चाहते हैं कि grid line जो हैं वो ना आएंगे और जब print preview देखेंगे तो यहां से grid line जो है वो line जो भी खिची भी दिख रही थी वो हट चुकी है फिर से हम बढ़ते हैं यहां paste system यही से भी open कर लो और seat में हम grid line अगर जो tick लगा देंगे तो हमारी grid line आ जाएंगे तो grid line का मतब यह grid जो दिख रही है यह प्रिं and white में convert हो जाएगी देखेंगा चात्रो black and white में convert हो गई है और यही से paste setup हम open करके grid line black and white हटा देंगे रो and column heading जो है तो row and column heading जो होती है जो a b c d और one two three जो है वो भी आपको देखना है तो row and column पे किलिक कीजिएगा और वो भी आपका a b c d e f और one two three four five भी आपको इसमें दिख दिखता हुआ नजर आएगा तो आपका चात्रो इतना किलियर हो चुका है हमने आपको पेज बता दिया margin बता दिया header footer बता दिया और seat के बारे में लगभग ज्यादा से ज्यादा जानकारी हमने दे दिया है okay करते हैं हम यहाँ से और escape से बाहर आते हैं तो चात्रो हमने आपको seat पे margin के बारे में काफी चीज़े बता दी है जो custom margin में जाके page margin header seat सारी चीज़े clear हो चुकी हैं आगे बढ़ते हैं orientation जो हम portrait और landscape आपको पहले सी बता चुके हैं कि land scheme मतरब आपका ये बेढ़ा page हो जाएगा और portrait में सीधा सीधा पेज हो जाएगा size भी हम बता चुके हैं a4, later, legal जो भी लगाना है आपको size वो size भी आप लगा सकते हैं print area के बारे में भी बता चुके हैं कि मानलो हमें इतना data print करना है तो इतना हमने select कर लिया और यहां से print area sit कर लिया तो control F to press करेंगे तो print area आपकी उतनी ही print करेगी जितना हमने sit किया है और इसको हटाना है हमको तो clear print area पे click करेंगे तो देखेगा पूरा फिर से हमारा area clear हो चुकी है तो हमने आपको size print area के बारे में भी clear कर दिया है अब आते हैं background के बारे में यदि हमें excel कि सीड़ पर background लगाना है कोई तो यहां पर click करके work offline में जाएंगे जो भी background इसमें आपको लगाना है वो हम लगा सकते हैं जैसे यह background हमने देना है तो यह background आपका आ चुका है तो background हटाना है तो delete background पर click किजेगा और हट चुका है print title जो है वो हम आपको बता रहे हैं तो print title में जो हर एक page पर title आपका लगा हुआ है यह इसको पहले तो हटाते हैं तो print title पर जाके यहां से हम जो data पहले से भी इसमें बता भी चुके एक बार और फिर बताया दे रहे हैं कि print title जो होता है title line जो होती है यह हर एक page पर आनी चाहिए control F2 करेंगे और हम page बढ़ाएंगे यहां से तो हर एक line जो है वो title की line प्रतेक page पर नहीं है और हमें प्रतेक page पर लाना है तो उसी के लिए जो हमने margin में आके custom में आपको यहां seat में हमने आपको print area या row repeat बताया था तो वही option आपका यहां print title भी है तो click किया यहां पर वही option open हो चुका है और यहां पर आके हमने title की seat ले लिया ओके किया तो आपका पूरे print area जो है उस पे पूरे title मतलब title हर एक page पर आ चुका है तो चाहतरों इसको बताने की जरूरत नहीं हमको कि कुई हम पहले से ही बता च चाहतरों देखिएगा हमारा जो width और height scaling scale के बारे में भी हमने बताया है कि matter ज्यादा है और उसको adjust करना है तो यहां से हम percentage को कम ज्यादा कर सकते हैं तो matter उतना adjust हो चुका अब हम चाहते हैं कि पूरा matter जो है पूरा matter जो है यह कितना 6 page या 5 page का matter जो है एक page पर आ जाए तो इसके लिए क्या करेंगे यहां automatic width of height जो लिखा यहां पर हम कितने page पर चाहते हैं मानलो हम दो page पर चाहते हैं या एक page पर तो एक page पर चाहिए दो page पर चाहिए दो page पर click करेंगे और यहां से भी two page click करेंगे तो देखेगा matter f2 पर crisp क्या matter बहुत छोटा छोटा हो गया है ल बहुत जादा कम हो जाएगा लेखिन यदे हम print review करेंगे तो एक ही page पर देखेगा data आ चुका है पूरा दिखेगा भी नहीं पढ़ने में इतना छोटा है तो यहां पर चाहिए अगर जो matter बड़ा बड़ा लिखा दो page पर है तो इसको एक page पर कर लेंगे automatic फिर से हम लगाए दे रहें तो automatic जब फिर से लगा देंगे तो ctrl f2 जब प्रेस करेंगे तो हमारा फिर matter पहले जैसा हो जाएगा तो छात्रो आपका ये भी clear हो चुका है इधर का option अब हम बढ़ते हैं grid line की तरफ हम चाहते हैं कि view और print ये सारे टिक हटा रहे हैं तो grid line यहां नहीं दिख रहे हैं हम चाहते हैं कि view भी यहां भी दिखेंगे तो print पर क्लिक करेंगे तो आप हमारी grid line आ चुकी है तो छात्रो grid line के बारे में clear हुआ headings जो हैं आपकी headings में जो आपका ABCD heading है वो आपकी दिखनी चाहिए तो view पे क्लिक किया तो देखेगा ABCD heading आपकी दिख रहे हैं और print में भी दिखनी चाहिए तो print में भी दिखेंगे देखेगा ABCDA और 123 तो आपका हम पहले भी आपसन उसमें clear करा चुके हैं और इसमें भी आपका clear हो चुका है चात्रों आगे बढ़ते हम bring forward, send forward, alignment, group, rotate यह option हम आपको MS Word में और Excel में भी यहां inside option में हमने आपको बताया है तो इसके बारे में हम आपको इसमें नहीं बताएंगे और देखना चाहते हो तो हम बताया दे रहे हैं हलका फुलका आपको shape में गए और यहां से कोई हमने shape लिया और shape लेने के बाद इसी के उपर एक हमने गोला का shape लिया इसमें हमने color दूसरा फिल कर लिया अब इस गोले को हमें चाहे कि ये send back हो गया bring forward उपर आ चुका है तो छात्रो page layout option आपका पूरी तरीके से clear हो चुका है अब इसमें कोई भी option ऐसा नहीं बचा है जो हम आपको बताएं thank you for watching